अंग्रेजों ने इस देश में बहुत सारे कानून बनाये थे डिवाइड और रूल करने के लिए लूटने और माटने के लिए लेकिन कांग्रेज ने भी बहुत से कानून बनाये इस देश को डिवाइड और रूल करने के लिए और लूटने और माटने के लिए 1991 में पहला कानून बनाया places of worship act और हिंदू जैन बहुत सिख के लिए कोट का दर्वाजा बंद कर दिया 1992 में दूसरा कानून बनाया इस देश को हिंदू और मुस्लिम में बांट दिया आलप संख्यक बहु संख्यक में बांट दिया हिंदू जैन बहुत सिख पे लागू होता है लेकिन हिंदू को मिजर्टी बना दिया सिख जैन बहुत को माइनाटी बना दिया ये इसकी डिवाइड एंड रूल की पॉलिटिक्स थी और तीसरा जो सबसे घटिया कानून बनाया कांघरेस ने नाइंटीन 95 में जिसको कहते हो वाफली जने मुट्यक्त है जिसको मैने सुपरीम कोट में सुपरीम कोट में चैललेंज किया और इसकि एगली ही सुनुए process question फाइल कर दिया कि מסेर हाइग पाइगे म्ट्राइक के सारी के एक मुतवल्ली वो भी मुस्लिम और उसके पास इतनी पावर दिया हुआ है कि किसी भी जमीन पर जाके कहदे ये जमीन वक्फ की है तो आप उसके आरडर के खिलाफ उसके नोटिस के खिलाफ नियरबाई कोट में भी नहीं आ सकते आपको जाना पड़ेगा वक्फ ट्रेवनल म कहने का मतलब अगर मेरट में या मुजफन नगर में किसी की जमीन पर वक्फ बोड कह दे ये वक्फ की जमीन है तो वो मेरट की कोट या मुजफन नगर की कोट में नहीं जा सकता उसको जाना पड़ेगा लखनो जो मेरट मुजफन नगर से सास सा किलोमेटर दूर है और वह और जाके पनी सफाई देनी पड़ी गुए कुर सफाई किसके सामने देना है। उसी ट्रेबिनल के सामने उसी बोर्ब के सामने जिसने का यह जम Oof क्या है। अइसा कानून यहुदियों के लिए नहीं, अइसा कानून पारिसियों के लिए नहीं, किसी के लिए नहीं। उसको जहां मन चाहे वहाँ नोटिस इशू कर दे इसके चक्कर में ये वकबोर वसूली कर रहा है लोगों को धमकाता है कि हम इसको वक्त की प्रॉपर्टी डिक्लेर कर देंगे लोगों उसे पैसा लेता है गरीबों का धर्मांतर करा रहा है आदिवासी एरिया में जहां लोग कानून नियम को ज़्यादा नहीं जानते वहाँ पे ये नोटिस देता है और कहता है कि भई एक तरीका है अगर आपको जमीन बचानी है तो इसलाम कबूल कर लो मुस्लिम मन जाओ तो इस तरीके से 36 गड़ के एरिया में महारास्टा के एरिया में और भी जहां पर पिषड़े वोग रहते हैं गरीब रहते हैं जिनको नियम कानून जादा नहीं पता वहाँ पे ये कनवर्जन का कारण भी बन गया है इसलिए मैं कह रहा हूं ये कानून खतम होना चाहिए घटिया कानून बनाना सबसे बड़ा राष्ट दो है और घटिया कानूनों के खिलाफ चुप रहना भी सबसे बड़ा राष्ट दो है मैं इस देश के सांसुदों से निवेदन करता हूं विराइकों से निवेदन करता हूं इस घटिया कानून के खिलाफ बोलिए 1991 के प्लेसिज आप वर्शिप एट के खिलाब बोलिए 1992 के माइनाटी कमिशन एट के खिलाब बोलिए और 1995 के वर्फ एट के खिलाब बोलिए ये तीनों कानून